Hello, okay, hi, good evening everybody. मुझे देखने वाले सारे स्टूडेंट्स को, सारे भाइयों बहनों को नमस्कार। शुरू करते हैं आज का सेशन, VOCAB SESSION 123 और VOCAB mantra डे 18 हमारा आज स्टार्ट हुआ है और अभी तक हम हज़ारों VOCAB कर चुके हैं और हज़ारों और करेंगे, राइट। और आपको वर्ल्ड क्लास लेवल पर ले जाकर, बिल्कुल वो मेरा प्रण है कि आपको वहाँ पे ले जाऊँ, राइट। और आपको वर्ल्ड क्लास लेवल जो वोकैबुलरी का है, चाहे वो न्यूज़पेपर हो, नॉवल हो, मैगजीन हो, कॉम्प्रिहेंशन पैसेज हो, क्लोज टेस्ट हो, सेंटेंस अरेंजमेंट हो, सिनोनिम एंटोनिम हो, वन वर्ड हो, चाहे कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आए या किसी भी लेवल पर आपको टेस्ट किया जाए तो आपको शब्दों और वाक्यों की कमी बिल्कुल ना पड़े, ये मेरी जिम्मेदारी है और जिम्मेदारी को मैं पूरा पूरा निभाऊंगा। अब डिपेंड करता है कि आप उसमें कितना इंटरेस्ट लेते हैं, राइट। और अगर आपको कहीं गुडनेस मिल रही है तो उसको फैलाने में ज़रूर ज़रूर मदद कीजिएगा, राइट, क्योंकि हर चीज़ को एक सोर्स चाहिए, तो एक शिक्षक का सोर्स उसके स्टूडेंट ही होते हैं। लगातार मेहनत करते हैं, लगातार अपने अच्छे से नोट्स बनाते रहें। Without taking more time let's start the session, VOCAB SESSION 123। और थोड़ी थोड़ी चीज़ों में बदलाव किया जा रहा है कि कैसे डिस्प्ले को सुधारा जा सकता है, कैसे चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन की जा सकती हैं, राइट। है ये VOCAB mantra हमारी जो बुक है उसी में से, पर अब एक डेली डोज आपको जो हमारा टेलीग्राम चैनल है जो कि इस वीडियो के लिंक में दिया हुआ है, वो चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। रोज की जो डेली डोज है, जैसे VOCAB SESSION 122 मैं वहां पे डाल चुका हूं, अब आज 123 सेशन के बाद मैं टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा, आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और आपका डेली डोज ऑफ वोकैबुलरी, ताकि आप उसे रिवाइज कर सके, अच्छे से दिमाग में याद कर सके। चलिए अच्छे शब्दों की तरफ अपनी यात्रा को बढ़ाते हैं। अब हमारा जो शब्द आ रहा है वो है प्रीसेज, राइट। उच्चारण है प्रीसेज। प्रीसेज का मतलब पहले से पूर्व अनुमान लगाना, हम कह सकते हैं पहले से, पहले ही बता देना। आप हिंदी में लिख सकते हैं पहले ही बता देना। लिखना बहुत जरूरी है, अगर मैंने हिंदी में लिखा तो आपको भी लिखना चाहिए, एक एक नोट अपना अच्छे से बनाना चाहिए। पहले ही कोई चीज बता, आ, बता देना, that is called presage, right. So पहले ही कोई चीज बता देना, ये उच्चारण है प्रीसेज। थोड़ा सा उसको अलग लिख देते हैं, अगर आपको देखने में दिक्कत हो तो यहाँ पे लिख देते हैं, राइट। चलिए यहाँ लिख देते हैं प्रीसेज। अब आपको साफ दिख रहा होगा presage. Foretell, signify, suggest, indicate, यानी कि पहले से कोई चीज। फोर माने होता है पहले, टेल माने बता देना, तो इसका मतलब क्या हुआ, फोर माने होता है पहले और टेल का मतलब बता देना। सिग्निफाई यानी कि पहले से ही उसको सिग्निफाई, पहले ही इंगित कर देना, राइट। सजेस्ट होता है ना कि कोई चीज, भाई सजेशन पहले ही आता है ना, मरने के बाद तो कोई भी वैद्य बन जाए, पर सजेशन वैल्यूड कब होता है, जब वो पहले ही बता दिया जाए कि भाई ऐसा कुछ होगा, प्लीज ऐसा मत करो, तो सजेशन होता है कि आपको मेहनत करनी चाहिए, तो मैं प्रीसेज कर रहा हूं तभी तो सजेस्ट कर रहा हूं, राइट। यानी कि सजेशन भी प्रीसेज का एक हिस्सा है। और इंडिकेट का मतलब इशारा, इशारा क्या किया जाएगा, देखो भाई ऐसी कोई चीज है, so that is called indicate, तो उसे हम इंडिकेट कह सकते हैं। तो पहले से ही कोई चीज बता देना, that is called presage, presage, right. So हम स्टेटमेंट कह सकते हैं, let's take a statement with it. चलिए बेटा, प्रीसेज एक वर्ब है और इन दोनों को मिक्स कर लेते हैं। प्रोटेस्टेशन का मतलब भी है कोई चीज एसर्ट करना, डिक्लेरेशन, अफर्मेशन, कोई चीज स्ट्रॉन्ग तरीके से कहना। प्रीसेज, हम स्टेटमेंट लेते हैं, लिखेंगे foretell, signify in this. Protestation का मतलब है कोई चीज कहना, अफर्म करना, यानी कि कोई चीज बहुत पुख्ता तरीके से कहना, राइट, यानी कि जोर देकर कहना, जोर देकर कही गई बात, जोर देकर कही गई बात को हम क्या कहते हैं? प्रोटेस्टेशन।
Protestation.
यानी कि अगर वो बात नहीं मानोगे तो प्रोटेस्ट हो सकता है उसके ऊपर, वो प्रोटेस्टेशन होती है। अगर आप कभी भी प्रोटेस्ट करते हो तो पहले क्या करते हो? प्रोटेस्टेशन देना होता है आपको थाने में, वहां की अथॉरिटीज को बताना होता है कि भाई हम इस आ, जो है मुद्दे पर हम प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं। Before every protest, before every protest you have to, right, you have to presage, you have to presage. आपको पहले ही बता देना होता है what is your, what is your aim, what is your aim towards, what are you aiming at, what is your aim towards the protest. आपका एम जो बनता है वो प्रोटेस्ट की ओर क्या बनता है, किस लिए किया जा रहा है, what are you protesting for, right. So हम स्टेटमेंट कह सकते हैं जोर देकर, जैसे हम कह सकते हैं in this, in this protestation,
In this protestation,
in this protestation, in this protestation
in this protestation,
the
the,
protesters,
the protesters,
या प्रोटेस्टर्स से अच्छा शब्द है रेमोस्ट्रेट करने वाले कौन होते हैं? Remonstrators,
remonstrators, remonstrators,
T R A T O R S, the remonstrators have
the remonstrators have
presaged,
presaged,
उन्होंने पहले ही बता दिया है, have presaged their
have presaged their target.
target, उन्होंने पूर्व अनुमान लगा लिया अपने टारगेट का। इन दिस प्रोटेस्टेशन, यानी कि इन दिस असर्शन, डिक्लेरेशन और एफर्मेशन, ये एफर्मेशन जो दी गई है, ये जो कंफर्मेशन दी गई है, एफर्मेशन कंफर्मेशन एक ही बात है। तो इस प्रोटेस्टेशन में प्रोटेस्टेशन, प्रोटेस्टर्स ने, रेमोस्ट्रेटर्स ने इस बात को बता दिया है, प्रीसेज कर दिया है, पहले ही कह दिया है, राइट। प्रोटेस्टेशन का मतलब एक तरीके से ज्ञापन को भी कह सकते हो कि भाई ज्ञापन सौंपा गया है, तो ज्ञापन भी कहा जा सकता है प्रोटेस्टेशन। ज्ञापन सौंपते हैं ना कि भाई किसी चीज का ज्ञापन दिया जाता है, भाई हम ये चीज आपके ज्ञान में लाना चाहते हैं, that's called protestation. So In this protestation the remonstrators have presaged their target. उन्होंने अपना टारगेट जो है वो प्रीसेज कर दिया है, उन्होंने बता दिया है कि वो क्या चाहते हैं, वो क्या करना चाहते हैं, व्हाट इज देयर टारगेट। तो जोर देकर कही गई बात को या फिर किसी पत्र को, वो लिखित में भी हो सकता है, जरूर नहीं कही गई, राइट। जैसे मान लीजिए आपने एक लेटर दे दिया और उसमें आपने सारी की सारी बातें लिख दी कि भाई हम ये ये चाहते हैं इस प्रोटेस्ट से, और आप जो है जो है पास के थाने में वो दे आए कि भाई आप सारी की सारी व्यवस्था हमें करके दीजिए, हम ऐसे ऐसे इसी जगह पर प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं, तो वो प्रोटेस्टेशन होता है। और उसमें आप पहले ही कोई चीज़ बता देते हो कि दिस इज आवर टारगेट और इस तरीके से हम चीज़ों को आगे लेके चलेंगे, right. So that's called protestation का मतलब क्या हो गया, ज्ञापन या फिर जोर देकर कही गई बात, और प्रीसेज का मतलब पहले से ही कोई चीज़ बता देना। मेरे हिसाब से आपने कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, बढ़े, चलिए लेट्स मूव।
Yes, sir.
दो हमने किए, एक हमने किया प्रोटेस्टेशन, एक किया प्रीसेज। अगला वर्ड है रूमिनेट, का मतलब है गहनता से कोई चीज सोचना, टू थिंक डीपली। गहनता से कोई बात सोचना, उसे हम क्या कहते हैं, रूमिनेट।
Ruminate.
एक वर्ब की तरह काम करता है, ये एक वर्ब है, वर्ब की तरह फंक्शन करेगा। इसका मतलब गहनता से सोचना, हिंदी में लिखेंगे गहनता से सोचना, कोई चीज गहनता से सोचना, दैट इज कॉल्ड
Ruminate.
रूमिनेट। जैसे आगे वर्ड देखें पोंडर, अगर कोई शब्द अच्छा मिले उसे हाईलाइट करेंगे। मेडिटेट माने गहनता से सोचना ही होता है, विचार करना। कॉगिटेट का भी मतलब विचार करना, कंसिडर का भी मतलब विचार करना, राइट। कॉगिटेट का मतलब गहनता से सोचना। कोई भी शब्द अच्छा लगे उसे लिखना जरूर है बेटा, गहनता से सोचना, राइट, बहुत गहरा सोचना, राइट। अच्छा, सोर्डेड, दोनों को मिक्स कर लेंगे। सोर्डेड का मतलब गंदा होता है, ये एक एडजेक्टिव की तरह फंक्शन करता है, इसका मतलब होता है गंदा, हिंदी जरूर लिखेंगे। सोर्डेड माने बहुत गंदा, डर्टी, डिस्गस्टिंग, स्लेजी। आपने वर्ड सुना है स्लेजिंग, क्रिकेट में होती है। जैसे सचिन को कोई कितनी भी गाली दे, वो अपने क्रिकेट से, अपने काम से ध्यान नहीं हटाते थे। ये बहुत बड़ी बात, सबसे बड़ी क्वालिटी उनकी, स्लेजिंग प्रूफ थे वो, यानी कि कोई स्लेज करे, एक तो राहुल द्रविड़ और एक आ, सचिन तेंदुलकर, राइट, कभी एग्रेसिव नहीं हुए किसी की गाली सुनकर, तो वो स्लेजिंग को बहुत अच्छे से बीट कर ले जाते थे। उन्होंने कभी ध्यान नहीं दिया कि बॉलर या दूसरी डिफेंडर्स हैं जो उनके डिफेंड कर रहे हैं, जो उनकी दूसरी सामने वाली टीम है, उनके बारे में क्या कह रही है। ग्रबी का मतलब घटिया होता है, मतलब कंप्लेनिंग, जो कंप्लेनिंग होगी वो घटिया ही होगी। प्लीजेंट, नाइस और हेल्दी माने बहुत अच्छा। हम स्टेटमेंट कह सकते हैं, लिखेंगे statement, you should
You should
ruminate well, गहनता से और अच्छे से सोच लेना चाहिए।
ruminate well,
You should ruminate before
well before
using,
before using using
before using sordid words,
before using sorted words
before using sordid words for anybody,
words
क्योंकि जब आप किसी के लिए घटिया शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हो, हो सकता है कि वो उसकी और आपकी लास्ट कम्युनिकेशन हो जिंदगी की। You should ruminate well before using sordid words before anybody. किसी भी व्यक्ति के लिए, किसी भी व्यक्ति के लिए घटिया तरीके के शब्दों का इस्तेमाल करने से पहले आपको अच्छे से सोच लेना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि वो उसकी और आपकी आखिरी कम्युनिकेशन हो। You should ruminate well before using sordid words for anybody. किसी भी व्यक्ति के लिए घटिया शब्दों का इस्तेमाल करने से पहले आपको अच्छे से सोच लेना चाहिए, राइट। तो दोनों शब्द हमारे हुए, रूमिनेट माने गहनता से सोचना और सोर्डिड का मतलब बहुत गंदा, डर्टी, डिस्गस्टिंग, स्लेजी। स्लेजी माने गाली गलौज से भरा हुआ, ग्रबी माने शिकायतों से भरा हुआ। ये हो गया गाली गलौज से भरा, और ये क्या होता है, ये क्या होता है बेटा, शिकायतों से भरा हुआ, that's called grubby. अब जो शिकायत करेगा, मुझे ये नहीं मिला, मुझे वो नहीं मिला, मुझे कोई प्यार नहीं करता, मुझे मेरी कोई केयर नहीं करता, मेरा कौन है, ऐसा व्यक्ति क्या होगा, ग्रबी, शिकायतों से भरा हुआ। ऐसा व्यक्ति कभी शांत नहीं होगा और ऐसे व्यक्ति को अच्छी स्टेट ऑफ माइंड का कभी नहीं माना जाता, राइट। हम ना सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचें कि क्या है, अर्पण। अर्पण पे ध्यान देंगे तो ग्रबी एटीट्यूड खत्म हो जाएगा। तो ये गंदा एटीट्यूड माना जाता है। प्लीजेंट, नाइस और हेल्दी माने बहुत अच्छा, बहुत स्वस्थ। खैर हम आगे बढ़ेंगे। नंबर चार तक हमने किया, अभी तक जितना किया एक बार फिर से देखो शुरू से। पहला शब्द आपने क्या किया, प्रीसेज, है ना, और उस प्रोटेस्टेशन किया, रुमिनेट किया, सोडिड किया।
Page.
अब हम आगे बढ़ने जा रहे हैं। Next is testimonial. Testimonial, testimony होती है ना, किसी की याद, याद में लिखी जाती है। Do you remember भाई, न्यूज़पेपर में एक, एक जगह होती है जिसे टेस्टमनी कहा जाता है। टेस्टमनी का मतलब किसी की याद में जब कोई चीज लिखी जाती है, that's called testimonial, right. Tribute, memorial और टेस्टामेंट, राइट। टेस्टिमोनियल स्टैंप्स जो है इशू की जाती हैं उनको उनकी याद में, that's called testimonial. हम स्टेटमेंट कह सकते हैं टेस्टिमोनियल, ट्रिब्यूट, मेमोरियल, हम स्टेटमेंट कह सकते हैं। We can make a fill in the blank as usual. Testimonial remarks
Testimonial remarks
are,
are
testimonial remarks are made
testimonial remarks are made for those
for those, for who get retired, who get
those who retire.
retired. जो रिटायर होते हैं उनके लिए टेस्टिमोनियल वर्ड्स। अब रिटायर जरूरी नहीं कि जॉब से ही हो, दुनिया से भी रिटायर हो सकते हैं। हो सकता है उनका जीवन काल समाप्त हो रहा हो, तो मरने के बाद बहुत बार जो टेस्टमनीज आती हैं व्यक्तियों की, जैसे अभी दिलीप कुमार जी अगर एक्सपायर हुए तो उनको उनकी याद में टेस्टमनीज लिखी गई, श्रद्धांजलियाँ रखी लिखी गई और ऐसे शब्द लिखे गए जो उनको एक श्रद्धांजलि की तरह, जैसे ट्रिब्यूट आया ना इसमें, जो उनको श्रद्धांजलि की तरह, यानी कि उनकी याद याद में कुछ लिखना, that is called testimony और testimonial things. Testimonial remarks are made और written for those who get retired, जो रिटायर होते हैं। नेक्स्ट बेटा, राय, राय माने नाराज होता है, राय माने नाराज चेहरे वाला, जैसे make a wry face, make a wry face, इसका मतलब क्या है?
Wry, wry face,
नाराज चेहरा बनाना। राय का मतलब घटिया, नाराज, गुस्से में, गुस्से वाला चेहरा, चेहरा बना लेना। आयरनिक, विडंबनात्मक, सिनिकल का मतलब जब कमियाँ निकालने वाला व्यक्ति होता है वो सिनिकल होता है, जो हर बात पे कमी निकाले, that is called cynical. कहते हैं ही my boss is cynical, इसका मतलब कितना भी अच्छा करो उसे कमी जरूर निकालनी है, जब तक कमी नहीं निकालेगा तब तक उसको रोटी हजम नहीं होती, राइट। तो सिनिकल ऐसा व्यक्ति होता है, राइट। और ये एक एडजेक्टिव है, कैसे पता लगा क्या है? फेस है, ये एक नाउन हुआ, और कैसा है? राय है। तो make a wry face, never make a wry face to anybody, right. तो प्रशंसा हमें करनी चाहिए, चापलूसी नहीं, क्योंकि अधिकता प्रशंसा की, प्रशंसा की अधिकता चापलूसी बन जाती है, राइट। और चापलूसी से बचना चाहिए, प्रशंसा करनी चाहिए, because प्रशंसा एक बहुत गजब का जादू करती है बेटा सामने वाले के ऊपर। हर एक व्यक्ति को अपनी प्रशंसा चाहे कभी भी हो याद होती है हमेशा, राइट। सो बट लोग क्या करते हैं, प्रशंसा की बजाय क्या करते हैं, they make a wry face to one another, right. और सार्डोनिक का भी मतलब क्या होता है? सार्डोनिक का भी मतलब आ, जैसे सार्डोनिक रिमार्क्स मतलब दूसरों को चुभने वाले। सार्डोनिक का मतलब क्या होता है? चुभने वाले या चुभने वाला। तो अगर ऐसा चेहरा बनाया नाराज होगा तो वो चुभेगा ना सामने वाले को, यार ऐसा थोबड़ा क्यों बना रखा है। तो चुभने वाला होता है सार्डोनिक। मॉकिंग का मतलब मजाक, मखौल बना के रख रखा है, that's called मॉकिंग, मतलब घटिया ही चेहरा होगा अगर मॉक किया जा रहा है किसी को। अच्छा, जेन्युइन अपराइट, अपराइट का मतलब क्या होता है? ऑनेस्ट, ईमानदार, that's called upright, right.
honest,
जैसे मैंने कहा कि मेक, हम ये भी कह सकते हैं testimonial words,
make testimonial words
testimonial words are
are
upright
are upright
evolution
evolution,
या अपराइट एस्टिमेट कह सकते हो
upright estimate
of
of
a person's work.
a person's work.
of a person's work. यहाँ पे आर्टिकल लगाना चाहो, क्या है एस्टिमेट है, कैसा है, अपराइट, तो यहाँ पे लगा सकते हो an upright estimate. Testimonial words are an upright. Upright का मतलब क्या होता है? ईमानदार, ऑनेस्ट।
Honest.
भाई टेस्टिमोनियल वर्ड्स, श्रद्धांजलि के शब्द किसके लिए आएंगे? अगर कोई व्यक्ति बहुत अच्छा काम करके गया समाज के लिए तो उसी के लिए तो टेस्टिमोनियल वर्ड्स कहे जाएंगे, उसी के लिए श्रद्धांजलि वाले शब्द कहे जाते हैं, टेस्टिमनी लिखी जाती है, राइट।
Yes, sir.
तो वो अपराइट एस्टिमेट होती है बेटा। अपराइट, अपराइट एक, अ, जो है उसका हिसाब किताब होता है, लेखा जोखा होता है। तो टेस्टिमोनियल वर्ड्स के उसके लिए कितना अच्छा लिखा गया, an upright estimate of a person's work, एक व्यक्ति के काम का बिल्कुल ईमानदार एस्टिमेट होता है। तो दिस इज कॉल्ड राय। तो राय माने नाराज होता है। नेक्स्ट सात पर चलते हैं, एस्थेटिक पढ़ा जाएगा। बोलो शाबाश।
Aesthetic.
हाँ, उच्चारण में लिख देता हूं आपके लिए और आप भी अपने लिए लिखिएगा। एस्थेटिक,
Aesthetic.
एस्थेटिक का मतलब होता है कलात्मक, कला से भरा हुआ। इसका मतलब हिंदी में होता है कला से परिपूर्ण, कला से परिपूर्ण, सामान्य नहीं होता वो, राइट, सामान्य नहीं होता। जैसे जितने भी ये लोग, आ, आ, आपके सामने कैमरे पर आते हैं तो क्या ऐसे ही आ जाते हैं, सिंपल ब्लांड नीरस रूप से, राइट। तो कहते हैं ना, अच्छी सूरत को संवरने की जरूरत क्या है, सादगी में भी कयामत की अदा होती है। अगर मेरी माँ, मेरी बहन, मेरी बेटी और मान लीजिए मेरी वाइफ, अगर वो सादी रहना जानती हैं तो सादगी में भी कयामत की अदा होती है, राइट। बट मैंने कहा कि ये जो कैमरे पर जो लोग आते हैं, जैसे कोई नाटक में, कोई मूवी में, क्या आपको लगता है कि वो ऐसे ही आ जाते हैं या मेकअप किया जाता है?
Makeup.
यानी कि उसे क्रिएटिव बनाया जाता है, यानी कि ऑर्डिनरी चेहरे को, जो डल भी चेहरा है, उसे भी क्या बनाया जाता है, एस्थेटिक। कला है, हर तरीके की हो सकती है, आप उसे किसी किसी भी तरीके से ले सकते हो। एस्थेटिक आर्ट, हर एक व्यक्ति के अंदर की जो कला है उसे और उभारा जाता है। भाई वो अभिनय तो अच्छा करता ही है, तो चेहरा भी और अच्छा हो तो कितना अच्छा है, राइट। यानी कि उसको ब्लैंड नहीं छोड़ा जाता, तरीके तरीके के उसमें मसाले, स्पाइसेस मिलाए जाते हैं कि यहाँ से हटा दिया जाए। तो ये भी एस्थेटिक मेकअप है, यानी कि कलात्मक मेकअप, एस्थेटिक आर्ट, कला से परिपूर्ण जो कला है, राइट। और इन्होंने कहा ऑटिस्टिक, इसका मतलब जो सुनने को बहुत अच्छा करता है, विजुअल माने जो देखने को बहुत अच्छा करता है, क्रिएटिव मतलब आप जानते हो जो क्रिएटिव बनाता है, और इन्वेंटिव मतलब एक तरीके की उसमें कला आ जाए, एक तरीके का बेहतरीन, राइट। सो डल, अनइमेजिनेटिव और ब्लांड। जैसे आ, हम कह सकते हैं the aesthetic
The aesthetic
way of
way of mixing
mixing words and sentences.
words and sentences.
भाई इन सेशंस में हम क्या करते हैं, कला दिखाते हैं अपनी। भाई हमारे पास अब शिक्षक हैं, अब वो कला तो होगी नहीं कि मैं, और मुझे नहीं लगता कि आप मेरा महंगा सा सूट देख के खुश हो गए, ऐसा नहीं है कि हमारे पास नहीं है।
कितने ही सूट्स और कितने ही चीज़ें तो गिफ्ट में मिल जाती हैं वो, और सबसे बड़ा गिफ्ट होता है आपके अंदर की सेटिस्फेक्शन। सबसे पहली बात, मुझे नहीं लगता कि आप इन सेशंस में आते हो तो आप ये देखने के लिए आते हो कि मेरा चेहरा कितना चमक रहा है। मुझे नहीं लगता कि आप ये देखने के लिए आते हो कि सर के कपड़े आज कैसे हैं। मुझे नहीं लगता कि आप ये देखने के लिए आते हो कि मेरे बाल आ, कैसे दिख रहे हैं या मैं कैसा दिख रहा हूँ। मुझे ये पक्का भरोसा होता है, इसलिए I do not believe in making my face aesthetic in a fake manner. मैं विश्वास नहीं करता। मुझे पता है कि अगर किसी को मैं जैसा हूँ वैसा अच्छा नहीं लगता तो मैं अगर ड्रामेबाजी करके आऊँगा भी तो शिक्षक मेरे हिसाब से सिंपल होना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि डल होना चाहिए, मैं ये कहूँगा कि सिंपल होना चाहिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड होना चाहिए, राइट। उसे कुछ ज़्यादा बन के दिखाने की या एक्स्ट्रा एस्थेटिक होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ज्ञान से बड़ी तो कोई कला हो नहीं सकती। अगर किसी को ज्ञान अच्छा नहीं लग रहा है तो फिर ये खाल वाल जो है इसमें कुछ ज़्यादा रस होता नहीं है बेटा। चाहे आप कितना भी आ, उसको कहते ना beauty is only skin deep, अगर एक खाल उतार दी जाए तो यहीं की खाल अगर उतार दी जाए, किसी को किसी की खाल को देख के आप बड़ा वाह भाई क्या सुंदर खाल है, अगर खाल उतार के रख दी जाए और हड्डी हड्डियाँ वहाँ पड़ी रह जाए तो चीख निकल जाएगी आपकी। कहीं से भी खाल निकलती है और अंदर का जो शरीर दिखाई देता है, you never find it aesthetic. आपको वो कभी भी क्रिएटिव या नहीं लगता, ऐसा नहीं लगता कि वाओ, तो वो आपको डल या अनइमेजिनेटिव जैसा ही लगता है, नीरस लगता है। तो मैंने कहा टीचिंग की सबसे बड़ी चीज़ यही है कि भाई अपनी जो चीज़ पढ़ाने के लिए आए हैं वो ज़बरदस्त तरीके से पढ़ा के निकल जाओ। एस्थेटिक एक विशेषता होती है, ये एडजेक्टिव की तरह काम करेगा। जैसे एस्थेटिक वे क्या है, वे है, कैसा है, एस्थेटिक। जो चीज़ सीखी है उनको ढूंढने की कोशिश किया करो। The aesthetic way of mixing mixing words and sentences. कहते हैं सर की सबसे अच्छी बात हमें क्या लगती है कि Ajay sir's way of aesthetic way of mixing words and sentences is great, यानी कि उनका जो कलात्मक तरीका है वर्ड्स और सेंटेंस को मिक्स करने का वो बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप इसे याद कर सकते हो। और ब्लांड वर्ड तो हम बहुत बार कर चुके हैं, इसका मतलब क्या होता है, नीरस, डल होता है इसका मतलब, जिसमें कोई सोच नहीं लगाई गई। अगला शब्द है ब्रेविटी। ये बड़ा प्यारा शब्द है बेटा, गागर में सागर भरने वाली बात। गागर में सागर भरने वाली बात को हम क्या कहते हैं, ब्रेविटी। ब्रेविटी पढ़ा क्या जाएगा, उच्चारण क्या है बता देता हूं, ब्रेविटी। चलो थोड़ा और फॉन्ट को चौड़ा कर लेते हैं। ब्रेविटी, ब्रेविटी, ब्रेविटी का मतलब शॉर्ट, ये एक नाउन की तरह काम करेगा। इसका मतलब होता है गागर में सागर भरना, कम से कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा क्वालिटी, ज्यादा से ज्यादा क्लैरिटी, गागर में सागर वाला ब्रेविटी वाली बात होती है बेटा।
राइट। जैसे इन्होंने कहा क्या, जैसे इन्होंने कहा लेंथ, एक्सटेंट और स्पैन, राइट। ब्रेविटी वैसे लेंथ ही होना चाहिए था, एक्सटेंट चलो लेंथ भी लिख सकते हो, चलो कोई बात नहीं, अपनी पूरी लेंथ में लिखा, पूरे एक्सटेंट पूरी हद तक लिखा। और स्पैन का मतलब जितना भी बड़ा लिखना था, स्पैन का मतलब क्या होता है, स्पैन ऑफ टाइम। स्पैन का मतलब क्या होता है, एक अवधि, एक बड़ी अवधि, लंबी अवधि को हम क्या कहते हैं, लंबी समय की अवधि जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, स्पैन, राइट। या फिर अवधि लिख सकते हो, एक समय लगे जिस चीज में, लंबी ना हटाकर उसे अवधि लिखोगे तो और भी अच्छा है। अवधि, अविध लिख दिया शायद ये ना, अवधि, अब ठीक है, क्योंकि अवधि बड़ी और छोटी दोनों हो सकती है, short span of time, long span of time, right. तो इस, किस चीज में समय लगेगा तो फिर वो बड़ी अपने आप हो जाती है। ब्रेविटी माने गागर में सागर भरना, राइट। तो कम से कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा क्लैरिटी दे। तो ब्रेविटी के लिए सेंटेंस लेते हैं, let's take a sentence with it. Brevity से सेंटेंस यहां ले लेते हैं। हम्म, लिखेंगे every
Every
good writer
every good writer
keeps
keeps
the conclusion
the conclusion
in क्या, इन ब्रेविटी।
in
इनके बाद ब्रेविटी लिख दीजिएगा, every good writer keeps, keeps the conclusion. हो सकता है कि उसने एक घंटे का लेक्चर दिया हो, पर उस एक घंटे के लेक्चर के बाद जब वो चीजों को कंक्लूड करता है तो बिल्कुल उसको ब्रेविटी से करता है, कम से कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा क्लैरिटी देने की कोशिश करता है। That is called brevity बेटा। So every good writer keeps the conclusion in brevity. जो निष्कर्ष है वो कम से कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा क्लैरिटी। हो सकता है कि एक घंटे से लेक्चर दे रहा था, पर जब चीजों को ब्रेविटी में जब कंक्लूड करना होता है तो वो चीजों को किस में रखता है, ब्रेविटी में रखता है, फिर वो लेंथ ही नहीं बनाता उनको, फिर वो लंबा समय नहीं लेता उस चीज को एक्सप्लेन करने में। अगला शब्द है कॉन्कर। नौवें पर हम आ गए। रोज टेन वर्ड्स हम करेंगे और टेन के टेन का हम क्या करेंगे, हम जो टेन वर्ड्स हैं उनको, उनका पीडीएफ रोज पढ़ेंगे। जो पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड कर दूंगा, राइट। तो वो रोज के रोज आप पढ़ेंगे वहां से। ब्रेविटी, शॉर्टनेस हो गया, ब्रेविटी हमने कर लिया। कॉन्कर पर हम आ गए। चलिए दस तक हम ले ही लेते हैं सीधा, ठीक है। कॉन्कर का मतलब होता है सहमत होना। अच्छा, एक कॉन्कर वो क्यों वाला है, उसका मतलब क्या है, वो है जीत लेना किसी चीज को, है ना। You must conquer your negativity. यहां पे कॉन्कर का मतलब क्या है, सहमत होना, सहमति देना। ये एक वर्ब की तरह काम करता है, राइट। कोई चीज सहमति दे देना, राइट। एसेंट बहुत अच्छा शब्द है। एक्सेप्ट आप जानते हो कॉमन है। एक्वियसाइज, एक्विसाइज का मतलब भी, मतलब ये भी बड़ा अच्छा शब्द है। एक्विसाइज का भी मतलब क्या है, सहमत होना किसी चीज से, सहमति देना। कॉन्कर, अगर मैं एक स्टेटमेंट लिखूं, क्रूशियल का मतलब इंपॉर्टेंट होता है, it means important, vital, critical, important, decisive, निर्णायक जिसे कहते हैं। क्रूशियल का मतलब क्या होता है? इंपॉर्टेंट एक तरीके से। दोनों को मिक्स कर लेते हैं, let's mix both of them. Vital, critical, important, decisive. Decisive का मतलब होता है निर्णायक, निर्णायक। कॉन्कर, हम स्टेटमेंट लेते हैं, it is crucial,
It is crucial.
it is crucial, it is crucial to
It is crucial to conquer.
conquer, it is crucial to conquer over the,
Conquer. It is crucial to conquer over the
over the, to conquer over the control,
to conquer over the control.
right? So it is crucial to conquer over the control of population in coming time. आने वाले टाइम में जो बढ़ती हुई पॉपुलेशन है उसके ऊपर बात करना, राइट, पॉपुलेशन को कंट्रोल करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्कर का मतलब सहमत होना। हमें इस बात पर सहमत होना पड़ेगा कि हम पॉपुलेशन कंट्रोल पर बात करें, क्योंकि साधन सीमित हैं। अगर हर महीने हर साल खाने वाले मुंह बढ़ते रहेंगे और संसाधन सीमित रहेंगे तो चीज़ों में दिक्कत आएगी, सबको आएगी, हमें भी आएगी, आपको भी आएगी। तो if you want to really, uh, grow, जैसे अभी, uh, आप देख सकते हैं कि ऑक्सीजन की कमी का पड़ना कोरोना काल में, राइट, ये, uh, कोई छोटी इंडिकेशन नहीं है। अगर वाकई में बहुत बड़े स्तर पर होती और वो चीज़ें मैनेज हो ही नहीं पाती तो it would have been a great disaster. खैर अभी भी बहुत बड़ी डिजास्टर हुई है, बट फिर इमेजिन ही नहीं कर सकते कि कितना क्या होगा, क्योंकि जब संसाधन सीमित हों और इस्तेमाल करने वाले बढ़ते चले जाएं, it creates extra pressure on the system. So खैर, आज के शब्दों को हम यहीं पे विराम देते हैं, राइट। अभी तक जितने शब्द किए एक बार रिवीजन ले लेते हैं, शैल we?
Yes, sir.
चलिए, प्रीसेज,
Presage.
प्रीसेज का मतलब पूर्वानुमान लगाना, पहले ही कोई चीज कहना, यस और नो। प्रोटेस्टेशन का मतलब क्या है? प्रोटेस्टेशन का मतलब है कोई चीज जोर देकर कहना, वो लिखित में भी हो सकती है और वो रिटर्न में भी हो सकती है। रूमिनेट का मतलब क्या है? गहनता से सोचना, to think deeply, right, that is called ruminate. Sordid का मतलब क्या है?
गंदा।
गंदा, घटिया, डर्टी। टेस्टिमोनियल का मतलब क्या है?
किसी की याद में।
किसी की याद में कहे गए शब्द, यस और नो, दैट्स कॉल्ड टेस्टिमोनियल। राय का मतलब नाराज, नाराज, गुस्से में, चुभने वाला, कुछ भी कह सकते हो।
नाराज़।
एस्थेटिक, कला से भरा हुआ। ब्रेविटी माने गागर में सागर, कॉन्कर माने सहमत और क्रूशियल माने something which is very important. तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thanks a lot. अपने नोट्स बनाते रहिएगा बेटा, लगातार चीज़ों को पढ़ते रहिएगा, बढ़ते रहिएगा। और ये जो डोज है ये आपको टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा और रोज़ मिलेगा, सेशन के बाद आपको वो पीडीएफ पहुंच जाएगा। So do not miss to download it in your phone and revise them again and again yet again. इसको मैंने किताब से अलग इसलिए भी कर लिया कि रोज़ पूरी रोटी खाने से अच्छा है कि मैं टुकड़े टुकड़े में अगर उसको लूंगा तो बहुत अच्छा रहेगा। तो वो टुकड़ा टुकड़ा भी अगर आप सेव कर लोगे तो सारी की सारी चीज़ें तैयार हो जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thanks a lot मुझे सुनने के लिए। सेशन कैसा लगा, आपका फेवरेट वर्ड कौन सा लगा वो ज़रूर बताइएगा। Thank you, thanks a lot, see you.